प्रयाग्राज हाईवे पर गुरुवार की रात एक ट्रक अनियंते थोकर पलट गया इस घटना के बाद डीजल टैंक में जोरदार धमा का हुआ जैसे उसमें आग लग गई गनिमत रही की चालकवा खलासी बाहर निकलाए थे मौके पर पहुँची पुलिस ने दोनों घायलों को अस्पताल भिजवा दिया है वहीं दमकल की मदद से आग पर काबू पाया गया घटना राश्ट्रिय राजमार्ग क्रमांक 30 सोहागी पहाड की बताई जा रही है सत्ता जुले के अमरबाटन से ट्रक लोड करके प्रयाग राज जा रहा था राज करीब 10 बजे ट्रक जैसे ही सोहागी पहाड से नीचे उतरते लगा तब ही ये चानक चालक नियंतरन खो बैठा और ट्रक डिवाइडर से टकराकर अनियंतरित होकर पलट गया दोरान ट्रक वा डीजल टैंक एक धमाके के साथ फट गया और पूरे ट्रक में आग लग गई ट्रक में फसे तीन लोग ततकाल बाहर निकल आए जिससे उनकी जान बच गई घटना से हाईवे में अफरात तफरी मच गई सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुँच गई चालक वा खलासी हाथसे में घायल हुए थे जिनको इलाज के लिए अस्पताल भिजवा दिया गया है पुलिस की सूचना पर दमकल मौके पर पहुँच गया जिसकी मदद से आग पर काभू पाया गया है ट्रक में सब्सक्राइब देखते रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर